सब्सक्राइब कीजिए mattys english चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome back to Matters English. और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं फॉरेनर्स को कैसे समझें। जी हाँ फ्रेंड्स, फॉरेनर्स हर टाइम कट इंग्लिश का यूज़ करते हैं जो कि हमें समझ में नहीं आती है। इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे कॉन्ट्रैक्शन साउंड जो कि आप भी बोल सकते हैं, कोई हवा नहीं है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप मेरे साथ में प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही सिंपल है। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, मेरे साथ में प्रैक्टिस कीजिएगा। मैं एक वर्ड को तीन से चार बार प्रोनाउंस करूंगा ताकि आप भी मेरे साथ उसे दोहरा पाएँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। आज के बाद ऐसा कोई foreigner नहीं होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा। तो वीडियो को मिस मत कीजिएगा, वरना आप उन्हें मिस कर जाएंगे वो क्या बोल रहे हैं। So hello friends, my name is Maddy, you're watching Mattys English, so let's do it. So friends, contraction बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है। जब भी आप किसी foreigner से बात करें या foreigner आपसे बात करें तो आपकी बात को जल्दी समझ लेते हैं, इसलिए वो इंटरेस्ट भी दिखाते हैं आपसे बात करने में। तो यहाँ पर उसी सेंस में हम बात करेंगे, कुछ कॉन्ट्रैक्शन का यूज़ करके यहाँ पर स्पीच को फ्लुएंट बनाना सीखेंगे और हम ये भी समझेंगे कि किस तरह से कॉन्ट्रैक्शंस का यूज़ फॉरेनर्स करते हैं और हम किस तरह से उनकी बात को समझ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कॉन्ट्रैक्शन से, जो कि है डोंट यू. हम कहते हैं डोंट यू. जब भी हमने क्वेश्चन टैग पढ़ा है, अगर आपने नहीं पढ़ा है क्वेश्चन टैग तो ऊपर आई बटन में वीडियो चेक कीजिएगा। डोंट यू, जब भी डोंट यू कहते हैं तो बहुत ही बड़ा साउंड निकल रहा है, मतलब कि थोड़ा सा स्पीच लंबी जा रही है। डोंट यू, डोंट यू, इतना अच्छा नहीं लग रहा है। फॉरेनर्स इसे कहते हैं don't ya, don't ya, don't you like it, don't you do it. तो यहाँ पर डोंट या अगर हम कहते हैं तो उसका मतलब होता है डोंट यू. तो जब भी कोई foreigner आपसे कहे don't ya, don't you do it, don't you like it, तो उसका मतलब होता है don't you, don't you like it, मतलब क्या तुम्हें पसंद नहीं आता है या कैसे तुम्हें पसंद नहीं है, डोंट यू लाइक इट, या डोंट यू डू इट, क्या तुम ऐसा नहीं करते हो, डोंट यू डू इट. तो यहाँ पर उस सेंस में हम यूज करते हैं डोंट यू का। तो डोंट यू को फॉरेनर्स कहते हैं डोंट या। तो जब भी कोई foreigner आपसे कहे डोंट या तो उसका मतलब होता है डोंट यू. अगला कॉन्ट्रैक्शन डिड यू. आप हमेशा मुझे कहते हैं सर आप डिड यू को गलत प्रोनाउंस करते हैं, आप डिजू डिजू बोलते हैं, लेकिन इसका सही pronunciation डिजू ही है। जब भी अपनी बात को आप जल्दी से रखना चाहते हैं, कॉन्ट्रैक्शन के थ्रू रखना चाहते हैं, तो डिड यू का कॉन्ट्रैक्शन हमेशा होता है डिड यू. तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, D I J U, did you. तो जैसे आपको कहना हो डिड यू डू इट, क्या तुमने ये किया, डिड यू डू इट, क्या तुमने उससे पूछा, डिड यू आस्क हिम। तो ये जल्दी से आप इसे कह सकते हैं। देखिए आप कहिए did you do it, Did you do it, तो आपको डिड यू डू इट पूरा कहना पड़ेगा, लेकिन did you do it, did you ask him, तो इस तरह से आप कॉन्ट्रैक्शन का यूज कर सकते हैं। डिड यू आस्क हिम, क्या तुमने उससे पूछा, डिड यू आस्क हिम। तो foreigners जब भी कहें डिड यू तो उसका मतलब होता है डिड यू। तो अब आपको समझने में कठिनाई नहीं होगी जब भी foreigners से मिले, अगर इस तरह का कॉन्ट्रैक्शन साउंड निकले। डोंट यू का मतलब डोंचा, डिड यू का मतलब डिड यू। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब आइए देखते हैं कुछ और कॉन्ट्रैक्शन साउंड्स। अगला कॉन्ट्रैक्शन है डिंट यू। देखिए डोंट यू को आपने पढ़ा डोंचा, तो डिंट यू को क्या पढ़ेंगे सोचिए। डिंचा, बिल्कुल सही। अगर आपने डिंचा कहा है तो आप बिल्कुल सही हैं और इंटरेस्ट भी दिखा रहे हैं इस लेसन में। तो यहाँ पर डिंचा, डिंट यू का मतलब होता है डिंचा। बहुत से लोग कहते हैं डिडंट यू, बहुत से लोग कहते हैं डिंट यू, और यहाँ पर foreigners इसे कहते हैं डिंचा। किस तरह से देखिए, didn't you have your breakfast और didn't you have your lunch, मतलब कि क्या आपने अपना ब्रेकफास्ट नहीं लिया, आपने अपना लंच नहीं लिया। Didn't you have your breakfast, didn't you have your lunch. तो यहाँ पर डिंट यू, यहाँ पर डिंट यू जो हम कह रहे हैं उस किस सेंस में कह रहे हैं, didn't you have your lunch, didn't you have your breakfast, डिंचा, डिंचा। तो डिंचा का मतलब होता है डिंट यू। तो डिंट यू इसे पूरा कह दिया है डिंचा। Didn't you have your lunch, didn't you have your breakfast, तो डिंचा से आप उसे कहेंगे। तो अगर foreigners आपसे कहें डिंचा तो उसका मतलब होता है didn't you, didn't you have your lunch, didn't you have your breakfast. कुछ इसी तरह का साउंड वो निकालते हैं। प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ, बहुत मज़ा आएगा जब भी आप किसी foreigner से मिलेंगे और वो भी आपसे बात करने में इंटरेस्ट ज़रूर दिखाएगा। अगला कॉन्ट्रैक्शन जो कि फॉरेनर्स यूज करते हैं, व्हाट इज योर नेम। हम कहते हैं what is your name, oh what is your name, what is her name. Foreigners इसे बहुत ही छोटे में कह देते हैं, वो कहते हैं what's your name, what's her name, what's her, what's her, what's her name, उसका नाम क्या है, व्हाट्स योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है, what's your name, what's her name. तो यहाँ पर इस तरह से वो कहते हैं। व्हाट के बाद में कॉन्ट्रैक्शन के साथ में एस लगा दिया जाता है, जिसका मतलब होता है व्हाट इज. तो वो यहाँ पर उस सेंस में बात नहीं करते, इतना बड़ा साउंड नहीं निकालते, इतना बड़ा उसे नहीं कहते हैं, वो सिंपली कह देते हैं व्हाट इज योर नेम, तो what's your name, what's her name, उस सेंस में से यूज किया जाता है। तो बहुत ही सिंपल है, व्हाट इज योर नेम इतना बड़ा ना कहते हुए आप सिंपली कह सकते हैं व्हाट्स योर नेम। अगला कॉन्ट्रैक्शन वांट यू। देखिए डोंट यू को पढ़ा डोंचा, तो वांट यू को क्या पढ़ेंगे, वंचा। वंचा मतलब कि वांट यू। जैसे कि foreigners आपसे कहेंगे, अगर वंचा का यूज करते हैं तो वो कहेंगे वंट यू डू इट, क्या तुम ये नहीं करोगे, वंट यू डू इट, या फिर won't you drive the car, won't you drive the car, hey won't you drive the car. क्या है ये won't you drive the car? अगर वो इस तरह से कह रहे हैं तो उसका मतलब होता है क्या तुम कार नहीं चलाओगे, won't you drive the car. तो वॉन्ट यू का मतलब होता है वांट यू। इसे और तोड़ा जाए तो हम कहेंगे विल यू नॉट.
तो विल यू नॉट का कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म होगा वॉन्ट यू, और वॉन्ट यू को फॉरेनर्स कहते हैं woncha। Won't you drive the car, क्या तुम कार नहीं चलाओगे? Won't you drive the car. इसे इस तरह से प्रोनाउंस करेंगे। मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए और फॉरेनर्स के सामने इसे कहिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। Won't you drive the car, won't you do it. अगला कॉन्ट्रैक्शन व्हाट आर यू। हम हमेशा कहते हैं व्हाट आर यू, लेकिन फॉरेनर्स यहाँ भी बहुत तेज हैं, वो इसे सिंपली कहते हैं whatcha, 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 W A H A T C H A, whatcha, whatcha, whatcha. मेरे साथ कहिए वॉटचा, वॉटचा, वॉटचा। वॉटचा का मतलब व्हाट आर यू। हम कहते हैं what are you going to do now, अब तुम क्या करने वाले हो। What are you going to do now. Foreigners इसे कहेंगे what you gonna do now, what you gonna do now. Going to को भी वो गोना कहते हैं, और यहाँ पर व्हाट आर यू को हम कह रहे हैं वॉटचा, तो वो कहेंगे what you gonna do now, what you gonna do now, hey what you gonna do now. तो यहाँ पर what you gonna do now का मतलब क्या होता है, what are you going to do now. तो यहाँ पर इस तरह से फॉरेनर्स जब कहते हैं, इसलिए हमें समझ नहीं आता है, इसलिए मेरे साथ प्रैक्टिस करते चले जाइए, आपको अगली बार समझ में आ जाएगा कि जब भी आप उनसे मिलते हैं और उस तरह के कॉन्ट्रैक्शन अगर वो कहते हैं तो आपको बड़ी जल्दी समझ में आ जाएगा। देखिए what you gonna do now, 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 what you gonna do now. तो यहाँ पर इसका मतलब होता है what are you going to do now, what you gonna do now, what you gonna do is, इस तरह से उसे कहा जाता है। तो आप डेली प्रोनाउंस कीजिए, भले एक दो शब्द गलत बोलिए चलेगा, लेकिन व्हाटचा को सही बोलिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि किस तरह से उसे प्रोनाउंस किया जाएगा। अगला कॉन्ट्रैक्शन do you, do you, हम कहते हैं डू यू। इसे कहने के तीन तरीके। पहला तरीका डू यू, दूसरा तरीका डी के बाद में लगाइए कॉन्ट्रैक्शन और फिर कह दीजिए यू। तीसरा तरीका डी के बाद में लगाइए कॉन्ट्रैक्शन और कह दीजिए वाई ए। तो डू यू, ड्यू और डियर, इस तरह से इसे कहा जाएगा। तो अगर हमें कहना हो do you like it, do you like it, तो do you like it, do you like it, foreigners कहते हैं do you like it, do you like the ice cream. तो यहाँ पर उस सेंस में इसे कहा जाता है जब इसका मतलब होता है do you, do you like it, do you do it, do you like it. तो यहाँ पर इस सेंस में उसे कहा जाएगा डू यू, डू यू, इसे कहेंगे do, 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 do you like it, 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 do you like it. मेरे साथ में प्रोनाउंस कीजिए, ऐसा लगेगा जैसे आप foreigner से बात कर रहे हैं। Do you like it, do you like it, do you like it, do you like it, do you want to go, do you want to go, do you want to go, मतलब कि do you want to go. आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अब आप भी foreigner बनते चले जा रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं मेरे साथ, तो आप भी इसे इस तरह से प्रोनाउंस कीजिए ताकि आपको आसानी से ये चीज़ समझ में आ जाए। Do you want to go, इसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाएगा do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go. Hey do you wanna go, hey do you wanna go, क्या तुम जाना चाहते हो? Hey do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go. D contraction Y A या फिर Y O U. Do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go. Wanna मतलब कि want to. Do you wanna go, do you wanna go, do you wanna go and do you wanna go. Yes I do. देखिए शुड नॉट हैव का यूज हम सभी ने पढ़ा है, जिसका मतलब होता है नहीं चाहिए था। शुड नॉट हैव, तुम्हें वहां नहीं जाना चाहिए था। You should not have gone there. इसी तरह से तुम्हें यह नहीं करना चाहिए था, you should not have done that, या तुम्हें वो नहीं करना चाहिए था, you should not have done that. तो यहाँ पर you should not have done that इतना बड़ा हम कहेंगे, you should not have done that, बहुत बड़ा हो रहा है। फॉरेनर्स इसे छोटे में कहते हैं you shouldn't done that, you shouldn't done that. Shouldn't, should not have को वो कहते हैं shouldn't. Oh you shouldn't done that, hey man you shouldn't done that, you shouldn't done that. हमें समझ नहीं आता कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। You shouldn't done that, you shouldn't done that, you shouldn't done that, you shouldn't done that, मतलब कि शुड का मतलब होता है शुड नॉट हैव. तो जब भी फॉरेनर्स आपसे कहें शुड, उसका मतलब होता है should not have, you shouldn't done that, oh you shouldn't done that, should not have. आज का आखिरी कॉन्ट्रैक्शन हम देखने जा रहे हैं जो कि है bet you. I bet you, मैं तुमसे शर्त लगाता हूँ। I bet you, I bet you, इसे फॉरेनर्स कहते हैं, बेट यू को कहते हैं बेचा, बेचा, आ बेचा, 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 बैठ जा नहीं, बेचा, बेचा, बेचा। यहाँ पर बेट यू को कहा जाता है बेचा। तो किस तरह से इसका सेंटेंस बनाएंगे और किस तरह से इसे यूज करेंगे, आइए देखते हैं। देखिए बेट यू, इसे हमें कहना है betcha. Bet you can not live without me, इसे एक नॉर्मल पर्सन कहेगा bet you can not live without me. Bet you can not live without me मतलब कि शर्त लगाओ तो मेरे बिना नहीं जी सकते हो। Bet you can't live without me. Foreigners इसे कहेंगे bet you can't live without me, bet you can't live without me, bet you can't live without me, bet you can't live without me. Bet you को कहना है betcha, can't can not को कहना है can't, betcha can't live without me, betcha can't live without me, betcha can't live without me, betcha can't live without me. तो अगर इस तरह से वो कहते हैं तो उसका मतलब होता है bet you can not live without me, bet you can't live without me, bet you can't drive the car, bet you can't drive the car, bet you can't drive the car. शर्त लगा तुम कार नहीं चला सकते, bet you can't drive the car. या फिर bet you can't guess the answer, bet you can't guess the answer. तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, bet you can't guess the answer, bet you can't guess the answer मतलब कि शर्त लगाओ तुम इसका आंसर नहीं पता कर पाओगे। Bet you can't guess the answer मतलब कि नहीं पता कर सकते तुम इसका आंसर। उस सेंस में हम यूज कर रहे हैं बेट यू का। तो बेट यू को फॉरेनर्स कहते हैं बैटचा। तो इस तरह से अगर वो कहते हैं तो उसका मतलब होता है bet you, bet you can't live without me, bet you can't guess the answer, इस तरह से उसे कहा जाता है। तो यहाँ पर इसका मतलब होता है बैट यू, जिसे वो लोग कहते हैं बैटचा। सो फ्रेंड्स, कैसे लगी वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। जो भी फ्रेंड्स, आपके जो भी फ्रेंड्स हैं वो फॉरेन साउंड सीखना चाहते हैं तो उन्हें वीडियो ज़रूर रेफर कीजिएगा ताकि उन्हें ये साउंड समझ में आए और वो भी प्रैक्टिस करके इन साउंड को बोल पाए। तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर किसी के बात समझ में नहीं आती है, मैंने उसको थोड़ा सा सिंपल करके आपको समझाया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं इसका दूसरा पार्ट भी बने तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं इसका दूसरा पार्ट ज़रूर आपके लिए लेकर आऊँगा एक दो दिन में ही। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।